अच्छी खबर, एक ही परिवार के लोग एलटीसी का अलग अलग ले सकते हैं फ़ायदा। केंद्र सरकार ने नियमों में किया बड़ा बदलाव। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी ही अच्छी और खुशखबरी 48 लाख से अधिक केंद्रीय कर्मचारियों के लिए। तो यहाँ पर किस तरीके से एक ही परिवार के लोग अलग अलग समय पर एलटीसी का फ़ायदा उठा फ़ायदा उठा पाएँगे और केंद्र सरकार के द्वारा कौन से नियम में यहाँ पर बदलाव किया गया है जिसका फ़ायदा केंद्रीय कर्मचारियों को मिलने वाला है, इसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में दी जाएगी। तो वीडियो को आप बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। जानकारी पसंद आए वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर जरूर कर दें, जिससे आपके दोस्त भी इस नए नियम के बारे में जान सकें और वो भी इस सुविधा का लाभ यहाँ पर उठा सकें। तो यहाँ पर आपको बताना चाहेंगे कि केंद्र सरकार ने central civil services LTC rules 1988 से जुड़ी प्रक्रिया के तहत जरूरतों को लेकर कर्मचारियों की शंकाओं शंकाओं के समाधान के लिए स्पष्टीकरण जारी किया है, यानी कि डीओपीटी के द्वारा यह आदेश यहाँ पर जारी किया है। और इस आदेश में कहा है कि पहले जो केंद्रीय कर्मचारी थे वो इस बात को लेकर उलझन में थे कि उन्हें एक तरफ की यात्रा का भुगतान मिलेगा या फिर दोनों ओर से हुए खर्चे का भुगतान किया जाएगा। वहीं स्पष्ट नहीं था कि अगर एक ही परिवार के कई लोग एलटीसी के लिए दावा करने योग्य हैं तो क्या वो अलग-अलग इसका लाभ यानी कि जो एलटीसी है वो सेपरेट वो अवेल कर पाएंगे या फिर नहीं कर पाएंगे। तो ये दो जो क्वेश्चन थे यानी कि डाउट थे कर्मचारियों के, उनके समाधान के लिए डीओपीटी के द्वारा यह आदेश यहाँ पर जारी किया गया है कि क्या सरकारी कर्मचारी के फैमिली मेम्बर्स अलग-अलग समय पर यात्रा कर सकते हैं। यदि वो यात्रा करते हैं अलग-अलग समय पर तो जो ट्रांसपोर्टेशन पर होने वाला खर्चा उसका किस तरीके से रीइंबर्समेंट यहाँ पर सरकारी कर्मचारी और उसके फैमिली मेम्बर्स को किया जाएगा। तो यहाँ पर अब ये कहा गया है कि साल 2017 में डीओपीटी के द्वारा जारी किए गए आदेश में ये कहा गया था कि अगर कोई सरकारी कर्मचारी नज़दीकी एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन या फिर बस टर्मिनल तक एलटीसी पर यात्रा करता है किसी निजी व्हीकल से, तो उसे सार्वजनिक परिवहन के जरिए होने वाले खर्च के बराबर अधिकतम भुगतान किया जाएगा। यानी यदि वो खुद के व्हीकल से जर्नी करता है तो इस कंडीशन में उस सरकारी कर्मचारी को सार्वजनिक व्हीकल से यदि जो खर्चा होता था उसके बराबर रिइंबर्समेंट यहाँ पर किया जाएगा। और इसमें जो अधिकतम किलोमीटर की जो लिमिट थी वो दो सौ, सॉरी, सौ किलोमीटर थी और इसमें यहाँ पर यह भी कहा गया कि इसमें भी अधिकतम 100 किलोमीटर तक का भुगतान उस कर्मचारी को किया जाएगा। इससे ज़्यादा होने वाला खर्चा सरकारी कर्मचारी को खुद वहन करना होता था। तो केंद्र की ओर से अब यहाँ पर जो नियम बदल जारी किया गया है तो उस नियम में अब यहाँ पर ये कहा गया है कि कर्मचारियों के द्वारा जो अधिकतम 100 किलोमीटर की सीमा का मतलब दोनों ओर की यात्रा से है या फिर एक तरफ से। तो ये था पहले अधिकतम 100 किलोमीटर का ही रिइंबर्समेंट एक कर्मचारी को मिलता था, लेकिन यहाँ पर यह था कि ये जो 100 किलोमीटर की डिस्टेंस है ये टू एंड फ्रो है फिर या फिर वन साइड की। तो अब यहाँ पर जो डीओपीटी की तरफ से आदेश जारी किया गया चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस इक्कीस को, तो यहाँ पर यह कहा गया है कि टैक्सी किराया भुगतान कुल 200 किलोमीटर तक की यात्रा के लिए किया जाएगा। आसान शब्दों में से समझें तो एक सौ किलोमीटर तक जाने और 100 किलोमीटर तक लौटने की यात्रा का किराया भुगतान यहाँ पर किया जाएगा। इसके अलावा एक ही परिवार के कई लोगों के एलटीसी लाभ लेने के सवाल पर केंद्र ने बताया, यहाँ पर कहा गया है कि एक ही परिवार के लोग अलग अलग प्राइवेट टैक्सी या फिर दूसरे वाहन का इस्तेमाल करें तो भी वो टैक्सी किराए में एलटीसी का अलग अलग फ़ायदा पाने के हकदार यहाँ पर है। यानी कि ओवरऑल यहाँ पर कहने का मतलब ये हुआ कि यदि सरकारी कर्मचारी एलटीसी के दौरान टैक्सी के द्वारा यात्रा करता है अपने आवास से लेकर नज़दीकी एयरपोर्ट तक, बस स्टैंड तक, तो वहाँ पर उस कर्मचारी को ओवरऑल 200 किलोमीटर तक का जो डिस्टेंस है उसका रीइंबर्समेंट सरकार के द्वारा एलटीसी में किया जाएगा। और फैमिली मेम्बर और जो फैमिली मेम्बर्स हैं यदि वो भी अलग अलग समय पर यात्रा करते हैं तो उनको भी अलग अलग टाइम पर और अलग अलग हिसाब से ही 200 किलोमीटर तक का रीइंबर्समेंट यहाँ पर एक सरकारी कर्मचारी को किया जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा और राहत वाला कदम केंद्र सरकार के द्वारा उठाया गया है सरकारी कर्मचारियों के लिए, जिसका कि फ़ायदा 48 लाख से अधिक सरकारी कर्मचारियों को मिलने वाला है। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें आपके दोस्तों के साथ में, और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें हर एक यूजफुल और लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले जानने के लिए।